आज हम वेज पिजा बना रहें डॉक्टर सर्जन बीशीशा बक्ति विदान्टा अस्पिटर इनके रिक्वस्ट पे बना रहें बिस्मिल्ला इरमांद्रीम हम वेज पिजा बना रहें ये पूरा सामान रखे हैं ये सामान जितना लगेगा उतना हम दालेंगे ये पिजा सॉस है ये चिली फिक्स है और ये मिक्स सफ है और ये बेबी कौन है ये बेबी टोमोटो है और ये काली मिर्च कुटी वी है और ये कलाल शिमला मिच है ये पिली शिमला मिच है ये हरी शिमला मिच है ये थोरा सा और ये नवमक है जितना लगेगा उतना डालेंगे और ये पिजा की रोटी है ये मोजरोला चीज है अभी ओवन को कन्वेक्शन मोड पे रख रहे हैं 15 मिनेट्स के लिए प्री हीट होने के लिए बिस्मिल्ला एर्मान रहीम अभी हम पीजा बनाने का बता रहे हैं देखो अभी हम पीजा सोस लगा रहे हैं अभी चटर चीज लगा रहे हैं ये देखो अभी हम मोजरोला चीज दालेंगे कैसा पिजा बना रहें देखो, हमारे एसाप से बना, हमारे तरीके से बना और आमारी बेटी पिजा सोस बनाने का बसा रहे ईए वो सबने देखो और इसको like करो, share करो, subscribe करो, भोध अच्चा पिजा सोस बनाती हो अभी हम ये हरी सिम्रा मीच लगा रहें अभी हम पीली सिम्रा मीच लगा रहें अभी हम लार्ग सिम्रा मीच लगा रहें अभी हम कांदा लगा रहें आपको चाहिए तो कांदा लगाओ आपको ये नहीं चाहिए तो मत लगाओ हमारे डॉक्टर साब कांदा नहीं खाते हैं डॉक्टर विशिशा ने बनाने बोले हैं हमारे विशिशा डॉक्टर साब जे नहीं इसके लिए हम कांदा आपको दिखाए डालते था हैं अभी निकालते कांदा भी बता रहे हैं आपको चाहिए आप कांदा दाल सकते हम भीशिशा डॉक्टर सर की रिक्वस है इसके लिए हम पीजा बना रहे तो हम कांदा निकाल दी डालके निकाल दी अभी बेबी कॉन लगाएंगे यह देखो अभी कॉन लगाके हो गया अभी चेरी टमाटो लगा रहे है तेको इससे बहुत यह बहुत टेस्टी टमाटो रहता है अभी हम गिरीन अभी हम काली मिल्च लगा रहे हैं कुटी वी अभी हम चिली पीस लगा रहे हैं और यह अभी अभी हम पिसाब से नमक लगा रहे हैं ते देखो इस नमक दाल रहे अभी हम मोजरोला चीज लगाएंगे जितना चीज दालेंगे ना उतना टेस्टी पिजा बनेगा पिजा के लिए चीज ज़्यादा दालेंगे तो बहुत टेस्टी बनेगा अईसा बना हमारे तरीके से बनाओ चट्रर चीज अभी हम लगा रहे हैं अभी पहले मोजरोला लगाएंगे बरफूर लगाने का चीज अच्छा खाने का टेस्टी खाने का कम खाने का एक तम फस्ट क्लास यह देखो अभी हम मोजरोला चीज लगा रहे वापस इतना चीज दानेंगे उतना अच्छा लगेगा हमारे तरीके से बनाओ फिर हमें बताओ अभी जैतुन लगा रहे हरा जैतुन लगा रहे अभी हम मीक्स सब दाल रहे हैं पहले भी दाले अभी भी वापस दाल रहे हैं अच्छा टेस्टी लगने के लिए इसके बाद हम चिली चीज दालेंगे देखो चिली फिक्स दालेंगे ओवन प्री हिट हो गया है अभी पीजा को बेग करेंगे दस मिनट के लिए कन्वेक्शन मोड पे दस मिनट के लिए बेग करेंगे और दस मिनट के बाद आपको दिखाते देखो पीजा बनके तयार है यह देखो आइसा काटेंगे इसको, यह देखे, यह देखो काटेंगे, यह देखे, अभी हमने चार टुक्रे इसके कर दिये, अभी देखो, बताये, यह देखो कितनी सारी हमने जमीदा दिये, यह देखो, यह देखे, अभी हमने चार टुक्रे इसके कर दिये, अभी देखो, अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगी तो मैं किचन को सब्सक्राइड करो लाइक करो शेक रो प्लीज